ये हैं दुनिया की सबसे बड़ी बगवान शीव की प्रतिमा जो की 351 फीट की है राज्यस्तान की रासमन जीले में सीनाजिक नगरी नात दुआरा में इसे बनाया जा रहा है भारत में Statue of Unity के बाद ये दूसरे नंबर की सबसे उची प्रतिमा होगी शहर से 20 किलोमेट दूर से ही ये भवी प्रतिमा आने जाने वालों को दिखाई देगी इस प्रतिमा को कॉर्वल टक्निक से बनाया जा रहा है इसका Wind Tunnel Test यानी उचाई पर हवा का दबाव सिड्नी में हुआ है 250 की स्पिट से चलने वाली हवा से भी इस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा इसका डिजाइन मुर्तिकार नरेश कुमावत ने किया है इसमें 2600 टन स्टिल, 2600 टन लोहा और 26,618 क्यूबिक मीटर सिमेंट और कंक्रिट लग चुका है साथ ही 90 इंजिनियर स्टाफ और 900 कारिगर दिनराथ काम कर रहे है बगवान शीव की प्रतिमा के सामने 25 फीट उची और 37 फीट चोड़ी नंदी को भी बनाया गया है इस प्रोजेट को नादवरा का मिराद ग्रूप बनवा रहा है बताया जाय रहा है कि मार्च 2019 तक इस मुर्ति का काम पूरा हो जाएगा बगवान शीव के सीर के अंदर दो पानी के टेंग बनाये गए हैं जिसमें से एक टेंग का पानी बगवान शीव की जटाओं से भान निकलेगा और जला भी शिग हुआ और दूसरे टेंग का पानी आग जनी होने पर काम आएगा मुर्ति कंदर चार लिफ्ट लगेगी है दो लिफ्ट में एक बार में 29-29 भक्त लोग 277 फिट और दो लिफ्ट में तेरा तेरा शर्दालू 280 फिट तक जाएंगे भगवान शीव के कंदे पर जाकर प्रेटक, शीनाजी की नगरी और नादवरा मंदिर के दर्शन का आनन ले सकेंगे इस्टेच्व पर लाइटिंग अकाम मस्को कमपनी को दिया गया है जो की अमेरिकन कमपनी है ताकि ये शीव मूर्ती रात को भी दूर से दिखाई दे सकें इस्टेच्व और लिबर्टी पर भी लाइटिंग अकाम यही कमपनी कर रही है इसके साथ ही 16 एकर में फेले इस एरिया में टीन पार्क, एक हरबल पार्क, एक ब्रीज, मुर्थी को देखने के लिए एरेवी पॉइंट, एम्पी ठेटर, मुजिक फाउंटेन, फूट कोट एरिया, हेंडिकाप शोप भी बनाए गई है परतिमा की खासे तो सबसे पहले उचाई है, 301 फिट इसकी हाइट है, जो पुरे विश्व वर में शिव जी की एतनी बड़ी परतिमा कहीं भी नहीं है एशिया की सबसे लारज़ेस्ट इस्टेच्चू के नाम से है, और शिव जी के अंदर मरबाद चार लिफ्ट है, 29 पैसेंजर की, 13 पैसेंजर की हैं, दोनों दोदों है, दूसरी जो लिफ्ट है, 270 और 80 फिट तक आदमी को ले जाती है, और बाहर आके आप पूरा गार्डन का नादवारा का विव ले सकते हैं, और इस मूर्ती को हमने पूरा स्लिप फॉर्म में बनाया, इस्टेक्चरी स्टील हमारे करीब 2300 तन इसमें लग चुका है, और रेंफोर्समेंट स्टील 2700 तन